हेलो दोस्तों, मैं एडवोकेट आदर्श हीरा एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल online legal help में। दोस्तों, पिछले कुछ वीडियो से हम बात करते चले आ रहे थे ट्रायल के बारे में। हमने जाना कि ट्रायल कैसे चलता है, कोर्ट ऑफ सेशन और मजिस्ट्रेट कोर्ट्स में कैसे ट्रायल चलता है, आप कैसे एविडेंस को प्रोड्यूस करेंगे, मजिस्ट्रेट के क्या-क्या ड्यूटीज़ होती हैं एविडेंस को रिकॉर्ड करते समय। दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रायल से रिलेटेड एक और प्रोविज़न के बारे में। हाँ दोस्तों, अगर आपने एक बार एक ऑफेंस किया है और उसके लिए आपको एक बार सज़ा मिल चुकी है, तो दूसरी बार उस ऑफेंस के लिए आपको फिर सज़ा नहीं मिल सकती है। एक बार आपने ऑफेंस किया है, उसके बाद उसके लिए आपके ऊपर एक ही बार केस चलेगा और एक ही बार उसको आपको उसके लिए सज़ा मिलेगी दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में, हम आगे बात करेंगे इसी टॉपिक के बारे में। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इसके प्रोविज़न जो है, इसके प्रावधान कहाँ पर दिए गए हैं। बेसिकली बात करें तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान में इससे संबंधित प्रोविजन सबसे पहले बताए गए हैं। आर्टिकल 20 सब क्लॉज 2 में बताया गया है दोस्तों कि एक ही अपराध के लिए किसी व्यक्ति को दो बार दंड नहीं दिया जा सकता है दोस्तों। दोस्तों ये प्रोविजन मेंशन होने के कारण सीआरपीसी जो हमारी है या दंड प्रक्रिया संहिता जो हमारी है उसमें भी इस प्रोविजन को इंक्लूड किया गया है। सेक्शन 300 के अंतर्गत इन प्रोविजन को इंक्लूड किया गया है दोस्तों। और इसमें ये क्लियरली बताया गया है कि अगर आपको एक ऑफेंस के लिए एक बार ट्राई किया जा चुका है, आपका ट्रायल कंप्लीट हो चुका है और उस ट्रायल में आपको या तो एक्विटल किया गया है या कन्विक्ट किया गया है दोस्तों, तो ऐसे केसेस में फिर आपको दोबारा ट्रायल नहीं झेलना पड़ेगा, ना ही आपको उस ऑफेंस के लिए दोबारा। दोस्तों अब हम बात करते हैं क्या क्या असेंशियल कंडीशंस हैं, क्या ज़रूरी रिक्वायरमेंट्स हैं जो होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद सेक्शन 300 अप्लाई होगा और आपको उस ऑफेंस के लिए दोबारा ट्रायल या विचारण नहीं झेलना पड़ेगा दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट जो है हमारे पास है कि वो हियरिंग जो है मेरिट्स पर होना चाहिए। मेरिट्स का मतलब होता है दोस्तों गुण दोष के आधार पे उस केस का निर्धारण होना जरूरी है दोस्तों। कंप्लीट ट्रायल होना चाहिए, एविडेंसेस होना चाहिए, एविडेंसेस होने के बाद आपका डिफेंस भी होना चाहिए और उसके बाद कोर्ट को ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका कन्विक्शन हुआ है या एक्विटल हुआ है। ये कंडीशन अगर कंप्लीट हो चुकी है आपके साथ एक बार, तो दोबारा उस सेम ऑफेंस के लिए आपके ऊपर केस दोस्तों नहीं चलाया जा सकता है। दूसरी बात, the charge must be by the court. दोस्तों चार्ज का लगना बहुत ही जरूरी है। चार्ज लगने के साथ साथ उसका जुरिस्डिक्शन या क्षेत्राधिकार होना बहुत जरूरी है दोस्तों। अगर कोर्ट का क्षेत्राधिकार नहीं है और बिना क्षेत्राधिकार के उस कोर्ट ने उसको सुन लिया है और उसके बाद लोगों को पता चलता है या किसी ने एप्लीकेशन दी है कि आपको क्षेत्राधिकार नहीं है, तो उस मामले को दोबारा से पुनः आपके ऊपर चलाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर जुरिस्डिक्शन का एरर है तो वो सेम ऑफेंस के लिए आपको दोबारा दूसरे कोर्ट में फिर से ट्रायल को झेलना ही होगा। सेक्शन 300 आपके ऊपर वहां पर अप्लाई नहीं होगा सीआरपीसी का दोस्तों।
तीसरा दोस्तों, अगर आपको डिस्चार्ज कर दिया गया है, जी हाँ दोस्तों, डिस्चार्ज के बारे में मैंने आपको बताया गया था कि फ्रेमिंग ऑफ चार्ज से पहले का ये स्टेज था, उसमें ये क्लियरली मेंशन किया गया था कि अगर सारे सबूतों को देखने के बाद, चाहे वो मजिस्ट्रेट कोर्ट हो चाहे कोर्ट ऑफ सेशन हो, अगर उनको नहीं लगता है कि आपके अगेंस्ट में कोई ऑफेंस बन रहा है तो आपको डिस्चार्ज कर सकता है दोस्तों। तो डिस्चार्ज का मतलब दोस्तों कभी भी एक्विटल नहीं होता है, आपको कभी भी दोषमुक्त नहीं किया गया था। डिस्चार्ज का मतलब ये होता है दोस्तों कि वहां पर आपके अगेंस्ट में एविडेंस प्रॉपर नहीं थे इसलिए आपको छोड़ा जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि अगर कभी प्रॉपर एविडेंस आते हैं तो आपके केस को, जिसको कहते हैं रीओपन दोस्तों, रीओपनिंग आपके केस की की जा सकती है दोस्तों। तो इसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों कि सेक्शन 300 डिस्चार्ज के केस में दोस्तों कभी भी अप्लाई नहीं होगा। अब दोस्तों चौथा पॉइंट है, उसके बारे में हम बात करते हैं। अगर सेम पर्सन है और उसने डिफरेंट ऑफेंसेस किए हुए हैं, ठीक है, और एक बार ट्रायल चल चुका है एक ऑफेंस के लिए, तो दूसरे ऑफेंस के लिए दोस्तों बाद में ट्रायल चल सकता है, जो बाद में पता चले दोस्तों। हो सकता है उस समय वो ऑफेंस डिस्क्लोज नहीं हो रहा है, लेकिन उस ऑफेंस की इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल कंप्लीट होने के बाद हो सकता है कुछ एक नया ऑफेंस ओपन हो जाए। तो ऐसे केसेस में दोस्तों उस नए ऑफेंस के लिए उसके ऊपर केस चल सकता है दोस्तों, बट पुराना ऑफेंस जो है उसके लिए जो सजा मिली है वो उसको काटनी होगी, लेकिन नया केस भी उसके ऊपर चल सकता है। ऐसे केसेस में सेक्शन 300 का एक्सेप्शन आपके लिए अप्लाई नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी आपके लिए डबल जियोपार्डी के बारे में, जिसमें मैंने आपको कंप्लीटली बताया कि एक ऑफेंस के लिए आपको दो बार ट्रायबल क्यों नहीं किया जा सकता, नहीं तो ऐसे कभी भी ट्रायल का अंत नहीं होगा और आप अंतहीन ये केसेस जो हैं चलते रहेंगे। इसलिए ये प्रोविजन जो है सीआरपीसी में बताए गए हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नीचे कमेंट्स कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे लिंक दिए हुए हैं, अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से अपॉइंटमेंट बुक करके बात कर सकते हैं। दोस्तों आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।